साल 2013 में एक फिल्म आई थी भाग मिलखा भाग फिल्म का वजट मातर 30 करोड का था लेकिन कमाई 100 करोड के पार हुई थी एक अरसे बाद बॉलिवुड में कोई स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म बनी थी लहाजा लोगों ने दिल से स्वागत किया साथ ही हिंदुस्तान में एथलेटिक्स का प्रयाय वन चुके मिलखा सिंग की जिंदगी को भी लोगों ने बेहत करीब से जाना इसके बाद बॉलिवु प्रवार को फिल्म सूर्मा का ट्रेलर रीलीज हुआ है, ये फिल्म भारत के पूर्व कप्तान संदीप सिंग के जंदगी पर अधारित है, दलजीत दोसांज इस फिल्म में संदीप सिंग का रोल निभा रहे हैं, तो वहीं तापसी पनूं उनकी हरजिंदर कौर, जो की पत तक फिल्म का इंतजार करें। चलिए हम आपको बताते हैं सूर्मा की असली कहानी। अगर संदीब भार्टे टीम में सेलेक्ट होते हैं तो वे खोशी-खोशी अपनी बहन का हाथ संदीब के हाथों में रख देंगे। लगी। गोली लगने के बाद संदीब परलाइज हो गए। दो साल तक वो मैदान पर नहीं आये। ऐसा वक्त जब संदीब सब कुछ हो चुका था लेकिन उसके पास थी हिम्मत। चुकि होक्की में सारा खेल पीट पर निर्वर करता है। खिलाडियों को जुक कर खेलना होता है। संदीब सिंग के जजबे और हौसले का इसी बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि गोली लगने के तीन साल बाद लोग उन्हें ड्रेग फ्लिकर किंग और पैनल्टी स्पेशलिस्ट के नाम से बुलाने लगे। साल 2009 में संदीब ने भारत के लिए 13 साल बाद सुल्तान अजलान शाह होकी टूनमेंट जिताया। इस टूनमेंट में संदीब सबसे ज़ादा गोल मारने वाले खिलाडी थे। वहीं लंदन ओलंपिक क्वालिफायर टूनमेंट में संदीब ने अकेले ही 16 गोल मारे और भार के इसी दिगज होकी प्लेयर का जिंदगी का सफर दर्शक 13 जुलाई को सिनामा घार में देखेंगे। आशा करते हैं कि इस फिल्म की वज़े से लोगों को लगाव होकी से और जुडेगा।